Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, अभी देखिए जैसे मानसून का सीज़न चल रहा है तो इस सीज़न में सीड्स वगैरह, कटिंग्स वगैरह बहुत ज़्यादा ग्रो किए जाते हैं। तो इस टाइम पर आप कौन-कौन से सीड्स से प्लांट ग्रो अपने घर पर ग्रो कर सकते हो, उन्हीं प्लांट से लेकर बताऊंगी इस video में, इसलिए video को आप पूरा ज़रूर देखिए, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आपको दिखाती हूँ कुछ ऐसे प्लांट्स जिन्हें आप अपने घर में ही फ्री में ढेरों प्लांट तैयार कर सकते हो अपने पुराने प्लांट से उसका बीज लेकर ही। सो फर्स्ट नंबर पर देखिए हमारे सामने है नाइन ओ क्लॉक या फिर मोसरोज भी आप इसको बोल सकते हो। इसके ढेर सारे नाम होते हैं। तो इसका क्या होता है कि इसके फूल जब पुराने हो जाते हैं, इनके नीचे ही इसका बीज बनना शुरू हो जाता है और बहुत बारीक सा इनका बीज होता है, जिसे हमें करना कुछ नहीं है, इसी प्लांट से लेकर नॉर्मल मिट्टी लेनी है और गोबर की खाद लेनी है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सिर्फ मिट्टी और गोबर की खाद ऐड की है और इसमें सिंपल हमें इन दानों को डाल देना है। ये करीब वन वीक के अंदर ही सभी ग्रो होने वाले प्लांट्स हैं। सेकंड नंबर पर हमारा प्लांट है कोस्मोस। तो कोस्मोस भी देखने में बहुत सुंदर होते हैं इसके फ्लावर, और इसे भी ग्रो करना बहुत इजी होता है। तो आपने जो अपना प्लांट घर पे लाया हुआ है पुराना, आपको उसी के ऊपर से उसका एक सूखा हुआ फूल लेना है, क्योंकि ये सूखे हुए फूलों से ही बहुत इजी ग्रो होता है। बस ध्यान रखिए कि फूल जो आप ले रहे हैं वो बहुत ज़्यादा सूखा हुआ हो, उसके अंदर बहुत अच्छे से बीज बना हुआ हो। तो ये प्लांट काफ़ी हार्डी सा प्लांट होता है, इसकी कटिंग से भी ये ग्रो होता है और इसके फूलों से भी ये ग्रो होता है। इसके फूलों के कलर भी आपको ढेर सारे नर्सरी में मिल जाते हैं। इसके अलावा ये प्राइस भी ज़्यादा नहीं होता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसके कुछ सूखे हुए फूल ले लिए हैं और इन्हें बिल्कुल हमें नॉर्मल मिट्टी में इस तरीके से मिक्स करते जाना है। जितने भी हम सीड्स लेंगे उन सभी को इस मिट्टी में ग्रो करेंगे थोड़े-थोड़े गैप के बीच में। थर्ड नंबर पर हमारा प्लांट है मैरीगोल्ड या गेंदा। गेंदे को ग्रो करना बहुत आसान होता है और ये एक हमेशा ही परमानेंट प्लांट होता है जो कि गर्मी में भी फूल देता है लेकिन और सर्दियों में भी फूल देता है। फ़र्क कितना होता है, सर्दियों में इसके फूल बड़े रहते हैं और गर्मी में इसके फूल थोड़े छोटे हो जाते हैं और प्लांट इसके काफ़ी बड़े-बड़े हो जाते हैं। लेकिन इसके फूल देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं, पूजा में चढ़ाने के काम आते हैं। इस तरीके से आप इसे अपने घर पर बहुत इजी ग्रो कर सकते हो। इसका सिर्फ आपको एक सूखा हुआ फूल लेना है। इस तरीके के इसका कुछ सीड्स जो आप लेंगे वो सूखा हुआ पीछे की साइड से जब आप लोगे तो इस तरीके का आपको दिखाई देगा सूखा हुआ फूल। तो इसे इसके फूलों से बहुत इजी आप अपने घर पर ग्रो कर सकते हो। फूलों से भी, कटिंग से भी ये बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। बस इसमें पानी थोड़ा कम चाहिए होता है, फंगस के इसमें ज़्यादा चांस रहते हैं प्लांट में।
नेक्स्ट हमारा प्लांट है मैक्सिकन पिटोनिया। मैक्सिकन पिटोनिया के फूल भी देखने में बहुत सुंदर लगते हैं और इसके फूलों के बाद ही इसके पीछे मतलब इसकी फली बनती हैं जिसमें इसके सीड्स होते हैं। तो इसे भी इन सीड्स से ग्रो करना बहुत इजी होता है। मैक्सिकन पिटोनिया के आपको देखिए कलर भी मिल जाते हैं। तो इस तरीके की कुछ इस पर फली बनती हैं, आप देख ही सकते हो। जो आपको लगे सूख चुकी है उसी को आप लेकर मिट्टी में डाल सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट हमारा प्लांट है यहाँ पर देखिए जीनिया। तो जीनिया के फूलों के कलर आपको ढेर सारे नर्सरी में मिल जाते हैं और इनकी वैरायटी भी अलग-अलग होती है और देखने में बहुत सुंदर लगता है। गर्मी में सबसे फर्स्ट नंबर पर ये प्लांट आता है। फूलों के लिए हम अपने गार्डन में ऐड करते हैं, इसीलिए इस प्लांट को ग्रो करना भी बहुत इजी होता है। करना कुछ नहीं है, एक बिल्कुल सूखा हुआ फूल आपको इस प्लांट से ले लेना है। अच्छे से नीचे की ब्रांच तक आप कट करिए ताकि जिस जगह से आप कट करोगे उस जगह से इसकी दो ब्रांच और निकल सके और उन पर न्यू फूल बन सके। तो हमने देखिए इस तरीके से इसकी बिल्कुल नीचे से ब्रांच कट कर ली है, बिल्कुल सूखा हुआ फूल है। इसके बाद आपको इसे मिट्टी में लेना है और बिल्कुल इस तरीके से हल्के से भुरभुरा करके डाल देना है। बहुत सिंपल है। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि आपका फूल थोड़ा गीला है, ड्राई नहीं हुआ है, तो आप उसे छाया में रखकर सुखा भी सकते हो। नेक्स्ट हमारा प्लांट है पर्पल हार्ट। तो पर्पल हार्ट इसके पत्ते देखिए आप बहुत सुंदर लगते हैं देखने में, बिल्कुल डार्क पर्पल कलर के। इसके ऊपर इसका एक फूल निकलता है बिल्कुल छोटा सा, उसी के बाद इसके नीचे इसका बीज बनना शुरू हो जाता है। तो ये वैसे कटिंग से भी इजी तैयार होता है और बीजों से भी इजी तैयार होता है। तो हमें इसका बीज देखिए इस तरीके से लेना है और सिंपल बिल्कुल नॉर्मल मिट्टी में डाल देना है। इसके बाद नेक्स्ट हमारा प्लांट है, सो यहाँ पर देखिए विंका है। ये विंका हाइब्रिड वाला विंका है जिसे बीजों से ग्रो करना बहुत इजी होता है। विंका के भी आपको कलर भी मिल जाते हैं बहुत सारे और वैरायटी भी इनकी ढेर सारी मिलती हैं। लेकिन इनमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है फंगस की। अभी जैसे बरसात का सीज़न है तो आप इन्हें थोड़ा पानी से बचा कर रखिए। तो यहाँ पर देखिए इसके प्लांट पर ही इस तरीके का इसका फली बनती है जिसके अंदर इसका बीज होता है। तो मैंने इसके ऊपर से दो फली निकाल कर उनका बीज निकाल लिया है। बहुत छोटा सा बीज होता है इसका। और इस तरीके से हमें इसे भी मिट्टी में डाल देना है और ये वन वीक के अंदर बहुत जल्दी से ग्रो होता है प्लांट। नेक्स्ट हमारा प्लांट है अपराजिता शंख पुष्पी या फिर गोरी प्रिया भी इसको बोलते हैं। इसके ढेर सारे नाम होते हैं और ये एक वाइन होती है जिसे आप कहीं पर भी फैला सकते हो। इस पर पर्पल कलर कलर के या ब्लू और वाइट कलर के फूल आपको मिलते हैं। इसी बेल पर इसकी फली बनती है जिनके अंदर इसका बीज होता है। तो इसे बीज से ग्रो करना बहुत इजी होता है। इसके जो फली होती हैं उन्हें आपको सुखा लेना है और सुखाने के बाद इस तरीके का आपको इनका बीज दिखाई देगा। तो ये फली जो होती हैं इन्हें आप छाया में सुखाइए, धूप में मत सुखाइए। आप तब इनको खोल कर देखोगे तो इस तरीके का बीज इनके अंदर से निकलेगा। इस बीज को आपको लेना है और करीब वन वन इंच के गैप में हमें इसे ग्रो करना है मिट्टी में, क्योंकि इसका बीज थोड़ा मोटा होता है तो हम अच्छे से ग्रो कर सकते हैं। जो बारीक बीज होते हैं उन्हें हमें बस मिट्टी में डालना होता है, क्योंकि वो बहुत अच्छे से उन्हें हम नहीं देख सकते कि किस तरीके से डाला गया है। इसके बाद नेक्स्ट हमारा प्लांट होता है, देखिए यहाँ पर baby sunrose. Baby sunrose cutting से ग्रो होता है, सभी को पता है। ये बहुत सुंदर प्लांट है, सक्कुलेंट प्लांट है एक, इसमें पानी कम चाहिए होता है। इसके फूल निकलते हैं मर्जेंटा कलर के, बहुत सुंदर के, लेकिन इसके ऊपर ही एक छोटा सा इसका बीज के लिए भी स्टेम बनता है। इस तरीके से आप देख सकते हो ये मोटा सा जो इसके अंदर इसका बीज होता है, जिस बीज से इसे ग्रो करना बहुत ही इजी रहता है। इसकी पत्तियों से भी अगर आप ग्रो करना चाहते हो तो इसकी पत्तियों से भी जड़ें निकलना शुरू होती हैं बेबी सनरोज की। हैंगिंग बास्केट के लिए बेस्ट प्लांट रहता है। तो यहाँ पर देखिए मुझे कुछ बीज इसके मैंने कलेक्ट किए हैं इस प्लांट से ही, क्योंकि आपको लगे कि जो फूल ज़्यादा सूखा हुआ है उसी के अंदर इसका बीज आपको मिलेगा बहुत इजी। इस तरीके से इसका स्टेम काफ़ी मोटा सा होता है, थिक सा, जिसमें पहले से पानी स्टोर रहता है। तो इस बीज को भी हमें लेना है और नॉर्मल ऐसे ही मिट्टी में डाल देना है। इसके बाद नेक्स्ट हमारा प्लांट है गोमफ्रीना। गोमफ्रीना के फूल देखने में बहुत सुंदर होते हैं। इनका साइज़ थोड़ा छोटा होता है लेकिन बॉल से आकार के बहुत सुंदर लगते हैं और काफ़ी दिन तक बहुत ये फ्रेश फ्रेश दिखाई देते हैं। एक बार प्लांट के आप उग जाएंगे तो कम से कम वन मंथ तक ये ऐसे के ऐसे ही रहते हैं और इसी तरीके से इसे ग्रो करना भी इजी रहता है। ये कटिंग से भी तैयार होता है प्लांट और इसके जैसे फूल आप देख रहे हैं पीछे की साइड से सूख रहा है, तो इसके जो बहुत ज़्यादा सूखे हुए फूल हैं, आप एक काम भी कर सकते हैं, इसके फूल लेकर छाया में सुखा भी सकते हो और ये प्लांट पर ही सूख भी जाते हैं। तो इस तरीके से सूखे हुए फूल हमें ले लेने हैं और मिट्टी में डाल देने हैं। सो friends, इस तरीके से कुछ प्लांट्स के बीज आप लेकर अपने घर, घर में ही फ्री में प्लांट ढेरों तैयार कर सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट हमारा प्लांट है जिप्सोफिला। जिप्सोफिला बोलते हैं इस प्लांट को। बहुत ही सुंदर प्लांट है और इसके फूल देखिए आप छोटे-छोटे होते हैं, लेकिन जैसे बर्फ़ होता है ना, बर्फ़ गिरती है, इस तरीके के इसके फ्लावर लगते हैं, बहुत खूबसूरत। ये प्लांट ज़्यादातर से बुके वगैरह में काम आता है डेकोरेट के लिए। शादी में आपने देखा होगा वहाँ पर वाइट कलर के फ्लावर होते हैं, लेकिन इसे ग्रो करना बहुत इजी रहता है।
इसके जो फूल होते हैं ये सूख जाने के बाद आपको इसका बीज ले लेना है। ये कटिंग से भी तैयार होता है और इस प्लांट की खास बात यह है कि आप इसे पानी में भी रख सकते हो, उसमें भी ये कम से कम एक महीने तक इस तरीके का ही आपको हरा भरा दिखाई देगा। इसके बीज जो होते हैं बहुत बारीक होते हैं, उन्हें आपको जैसे ही हम ग्रो करते हैं तो एक पोट में अगर हम इसके दो से तीन प्लांट लगाएंगे तो तब ज़्यादा अच्छे से भरा भरा ये दिखाई देता है, क्योंकि इसके स्टेम जो होते हैं काफ़ी बारीक बारीक करके होते हैं। आप देख ही सकते हो बहुत बारीक बारीक से इसके स्टेम होते हैं। तो बीज देखिए आप इसका कितना बारीक होता है, दिखाई भी नहीं देते हैं, इतने बारीक होते हैं इसके बीज। सो मैंने देखिए इसका बीज ले लिया है और इस तरीके से मिट्टी में डाल देना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक पोट में ही काफ़ी बड़े से पोट में ढेर सारे बीज आपको ग्रो करके दिखाए हैं। अब हमें इसके ऊपर एक लेयर मिट्टी की बना दे बना देनी है ताकि हमारे ये बीज दिखाई ना दें। अच्छे से एक मोटी सी लेयर बना देंगे। उसके बाद इसमें पानी डाल के हमें इसे रखना कैसी जगह पर है, मेन टॉपिक हमारा यही होता है। तो सुबह की 10 से 15 मिनट की धूप इसको मिल जाए, सिर्फ हमें इसे ऐसी जगह पर ही रखना है, पूरा दिन की धूप में बिल्कुल भी नहीं रखना है। पानी हमेशा स्प्रे वाली बोतल से डालिए ताकि जो हमने बीज लगाए हैं वो एक से दूसरी जगह ज़्यादा ना हिलें। बीज जितना हिलते हैं उतने ही वो ग्रो होने में टाइम लगाते हैं। तो मैंने देखिए बहुत अच्छे से इस पर पानी डाल दिया है प्लास्टिक बोतल में ढक्कन में होल करके। सो friends, इस video में इतना ही। I hope आपको ये video पसंद आया हो। तो thank you so much.